Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद अभी सभी स्टूडेंट के दिमाग में एक ही क्वेश्चन आ रहा है कि all India quota, central university और डीम्ड की Counselling जो MCC द्वारा करवाई जाती है वो कब तक स्टार्ट होगी और स्टेट की Counselling कब स्टार्ट होने वाली है और इसका रजिस्ट्रेशन कौन सी वेबसाइट से करें, स्टेट के लिए कौन सी वेबसाइट पर रजिस्टर करना होगा। तो आपके इन सभी सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे MCC की Counselling के बारे में। तो MCC के रजिस्ट्रेशन 22 अक्टूबर के नियर बाई स्टार्ट होने की संभावना है। इसकी website mcc.nic.in है। अभी ये वेबसाइट अपडेट नहीं हुई है, लेकिन ये जल्द ही अपडेट होने वाली है। तो आप इस वेबसाइट पर कंटिन्यू वॉच करते रहें। यहाँ पर ही आपको रजिस्ट्रेशन करना है 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए, डीम्ड और ईएसआईसी के लिए। अभी बात करते हैं State counselling की। तो स्टेट की Counselling MCC के रजिस्ट्रेशन के 5 से 7 दिन बाद इसके जाते हैं। अलग-अलग स्टेट की रजिस्ट्रेशन डेट अलग-अलग होती है, यानी कोई स्टेट पहले रजिस्ट्रेशन शुरू करता है, कोई 2-4 दिन बाद शुरू करता है। लेकिन ये भी 27 या 28 अक्टूबर के नियर बाई शुरू होने की संभावना है। अभी कौन से स्टेट की Counselling कौन सी वेबसाइट पर अवेलेबल होगी, तो इसकी लिस्ट मैंने अपने स्टेट कोटा की बुक के लास्ट पेज पर दे रखी है, तो आप उस बुक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अ, मैंने वहाँ पर हर एक स्टेट की वेबसाइट दे रखी है, उस पर आप visit कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि MCC की भी Counselling के बारे में मैंने बुक में पूरी जानकारी दी है, उसमें seat matrix, cut off, tuition fees के बारे में अलग-अलग जानकारी दी है। तो आप इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी website www.chopraeducation.com से डाउनलोड कर सकते हैं। इस बुक में मैंने प्रीवियस ईयर की कट ऑफ लिखी है, यानी MCC के all India quota, central university और डीम्ड की कट ऑफ है, और स्टेट कोटा की बुक में भी सभी स्टेट की कट ऑफ है। तो अगर आप इस साल की college wise, category wise cut off जानना चाहते हैं तो उस कट ऑफ में 30 मार्क्स और ऐड कर लें तो आपको इस साल की कट ऑफ मिल जाएगी, वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगी। तो इस प्रकार से जैसे ही इसके रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे, MCC के या स्टेट के रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। वैसे मैंने यहाँ स्टेट की वेबसाइट यहाँ भी आपको, अ, शो कर दी है, आप इसको जूम करके देख सकते हैं। हर एक स्टेट की अलग-अलग वेबसाइट है जहाँ से रजिस्ट्रेशन आपने करना है अपने स्टेट के लिए। तो दोस्तों, एक ये छोटी सी जानकारी थी कि ये Counselling कब स्टार्ट होगी। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।